कटघरे में खड़ा नहीं कर पाई है।
सर तो इसकी ज़िम्मेदारी किसकी नहीं है? वो युवक खुद आया, खुद कट गया।
उन्होंने कहा फॉरेन फंडिंग है तो बताइए एक आध रुपया।
नहीं देखिए, मैं फंडिंग की तो इस समय बात ही नहीं कर रहा।
जी
मुझे लगता है कि आप विषयांतर कर रहे हो कक्का जी, और आप बहुत समझदार आदमी हो।
नहीं नहीं, जो भी आरोप हम पे लगे हैं वो किसी भी आरोप में सरकार आज तक कोई प्रमाणित नहीं कर पाई है।
नहीं नहीं, मैं तो आरोप, मैं तो आपसे सवाल पूछ, मैं आप पे कोई आरोप नहीं लगा रहा कक्का जी, मैं आप पे कोई आरोप नहीं लगा रहा, मैं आपको सवाल पूछ रहा हूं।
पर हां, लखीमपुर खीरी में हमने प्रमाणित किया है।
आज आप कटघरे में हैं, आप आज कटघरे में इसलिए हैं, यानी किसान आंदोलन कटघरे में इसलिए है क्योंकि किसानों के नाम पर ये लोगों ने सड़क जाम कर रखी थी। बिट्टा साहब ने भी बहुत अच्छी बात बोली, इंसानियत शर्मसार हुई है। इंसानियत अगर शर्मसार हुई है तो किसान आंदोलन के नाम पर जिनका किसानी से आपने खुद कहा कुछ लेना देना नहीं है, वो वहां क्या कर रहे थे?
हम कटघरे में बिल्कुल नहीं खड़े हैं।
उन्हें तुरंत हटाएंगे आप?
वो क्या वो क्या कर रहे थे ये पुलिस का काम है देखने का। पुलिस देखेगी वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं।
तो आपका काम क्या है? आप आप समर्थन ले रहे थे इनसे, इनसे आप इनसे समर्थन ले रहे थे।
हमारा काम थोड़ी पुलिस का है कि हम कौन वहां आ रहा है कौन वहां जा रहा है।
और और जब जब ये 26 जनवरी पर तलवारें भांज रहे थे ऐसे ऐसे करके, तब आप सब वहां पे तमाशा देख रहे थे सब लोग। और अब वहां पे तालिबानी स्टाइल में मर्डर हो गया है, हाथ पैर काट के अलग से लटका दिया गया, तो बोलते हमारी जिम्मेदारी नहीं है।
26 जनवरी में हमने बहुत साफ कहा था कि 26 जनवरी में हमने बहुत 26 जनवरी हमने बहुत साफ कहा था, कॉल हमने दिया है, रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है, हम पूरे देश से माफी मांगते हैं, परंतु वो भाजपा का एक षड्यंत्र था, उस पर भाजपा ने अभी तक क्या किया है?
यह कैसे चलेगा जी? जी कक्का जी, अरे ये तो आप ये तो आपके आंदोलन की स्थली पे हुआ है, ये तो आपके आंदोलन की स्थली पे हुआ है।
ये सारे देखिए षड्यंत्र हैं सरकारों के।
सर मैं मैं तो सोच पे सवाल पूछ रहा हूं, लेकिन शहजाद पूनावाला को मैं रुख करता हूं और मेरे साथ बीजेपी के प्रवक्ता भी हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता, उनका भी रुख करूंगा।
ये।
रहमानी साहब और शोएब जमी, मैं आपके पास आऊंगा बाद में। शहजाद पूनावाला, किसान आंदोलन की कोई जिम्मेदारी नहीं है
जी।
और ये जो लोग हैं ये किसान भी नहीं है, ये खुद कक्का जी ने अभी बोला।
देखिए अमीश
पॉइंट नंबर टू जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, देखिए तालिबानी स्टाइल में मर्डर हो गया वो हमारे सामने है, लेकिन ये सोच कितनी, ये मानसिकता कितनी घातक है भारतवर्ष के लिए, देश के लिए।
जी अमीश, ये singhu border है, अफगानिस्तान नहीं। ये तालिबानी सोच है, हमारे देश का किसान नहीं। मैं इस बात से अग्री करता हूं, परंतु मैं दो तीन बातें कहना चाहता हूं। ये पहली बार तो हुआ नहीं, इससे पहले 26 जनवरी का हमने हादसा देखा, इससे पहले बल्लभगढ़ में किस तरीके से एक व्यक्ति को जला दिया गया, एक महिला का किस तरीके से बलात्कार किया गया और उसके शव को छुपा दिया गया, उस पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। इसके अलावा राजस्थान में एक दलित नेता के कपड़े फाड़े गए, पंजाब में बीजेपी के विधायक के कपड़े फाड़े गए, उनको पीटा गया। तो ये बार बार हुआ। और जब सवाल पूछा गया राकेश टिकैत से लखीमपुर पर, तो योगेंद्र यादव के बगल में बैठे हुए ने कहा कि एक्शन का रिएक्शन होता है। ये वहीं से सोच पनपती है। एक तरफ ये कहते हैं गांधी जी के उसूलों पर चलते, अमीश जी, आप तो इतिहास को अच्छा जानते हैं, गांधी जी ने क्या किया था चौरी चौरा के बाद? उन्होंने आंदोलन वापस ले लिया था। यहाँ पे बेशर्मी की हद है, लोगों को बार बार हिंसा का सामना करना पड़ रहा है और ये एक बार भी नहीं कहते कि नहीं ये हमारे नैतिक उसूलों के खिलाफ है, हम इसकी जिम्मेदारी उठाते हैं। ये कहते हैं हमारी जिम्मेदारी नहीं है। मैं आपको बताना चाहता हूं अमीश जी, निहंग वहां पर अगर आप चले जाए एक पत्रकार के तौर पर तो वहां पर आपको घुसने नहीं देंगे। वहां पर तो 370 लागू है, वो तो पत्रकार भी देख देख कर कौन सी बिरादरी का है, कौन सी सोच का है, उसको देखकर एंट्री देते हैं। वहां पर एक तरीके से 370 लागू है, तो वहां पर वो निहंग के जो जो भी लोग थे वो कैसे पहुंचे? और आखिरी शब्द देखिए, दलित मारा गया है आज, हाथरस लॉबी चुप है। मैं उनको भी पूछना चाहता हूं, अगर ये हत्या एक हिंदू करता किसी अल्पसंख्यक का, मान लीजिए धर्म के अपमान के नाम पर ही सही, तो आज पूरे हिंदू कौम को क्या कहा जाता कि ये रेडिकलाइज्ड कौम है, कहा जाता कि ये जय श्री राम युद्ध घोष है। आज मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि क्यों ना उठाया जाए सवाल कि ये आंदोलन किसानों का है या ये आंदोलन कोई और विचारधारा का है जिसने बार बार अपना जहरीला चेहरा बताया है और आज इस बुराई पर अच्छाई की जीत करना जरूरी है, तो इसके भी सर को कुचलना बहुत जरूरी होगा।
जी, मैं रुख करता हूं आपका, जाने माने मुस्लिम चिंतक है शोएब जमई। शोएब जमई, मैं फिर प्रेम भाई आपके पास भी आऊंगा, आखिरी सवाल आप ही से मैं पूछूंगा। शोएब जमई, हमने देखा हमने देखा कि शाहीन बाग हुआ, हमने देखा कि किसान आंदोलन भी हुआ, लेकिन जो निर्मम हत्या हुई है उसकी जिम्मेदारी तय होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए?
जी।
क्या आपको लगता नहीं है कि बस अब बहुत हो चुका? या फिर आपको खुशी है कि तालिबानी स्टाइल में मर्डर हो रहे हैं? तालिबान को तो आप बहुत फॉलो कर रहे हैं ना।
अमीश जी, पूरे देश को लोगों से मैं मुखातिब हूँ, विदाउट मिन्सिंग माई वर्ड्स, बिना किसी लाग लपेट के ये बात कहने में कोई संकोच नहीं होना चाहिए हम सबको कि बहुत ही विभत्स और बड़ा ही भयावह एक घटना आज जो हुई है singhu border पे, और हमने इस पे निंदा करने में और ट्वीट करने में इसके खिलाफ, और अभी इससे पहले भी किसी चैनल पे मैं था तो उस पे भी मैंने यही बातें कही कि इससे बड़ी भयावह और विभत्स घटना और इस आंदोलन को डैमेज करने के लिए कोई चीज़ हो नहीं सकती। कोई हमने मिन्स नहीं किया। आप जो कह रहे थे कि भाई ये गैंग सेकुलर गैंग वाले आप क्यों चुप है, मैं चुप नहीं हूं, मैं तो इसकी यहाँ से बड़ी इसकी इंक्वायरी की भी मांग कर रहा हूँ।
अच्छा, आप हैं वो गैंग।
ठीक है, लेकिन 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 सवाल ये है,
इंक्वायरी क्या होगी? वो किसने हत्या करी है, सामने साक्ष्य सामने है, इंक्वायरी की क्या मांग कर रहे हैं? किसान आंदोलन, जिसने किसान आंदोलन के नाम पर जो दुकान चल रही थी उस दुकान में यह हत्या हुई है।
ओके
क्या आपको लगता नहीं है कि किसान आंदोलन पर कार्रवाई होनी चाहिए इसके तहत?
मैं जानता हूं,
या फिर खुद किसान किसान नेता इतने समझदार हैं जो कि तथाकथित किसान आ, किसान आंदोलन को चला रहे हैं, उनको खुद किसान आंदोलन वापस ले लेना चाहिए? जो हुआ है वो शर्मनाक हुआ है।
मैं जवाब दे रहा हूं, मैं जवाब दे रहा हूं, मैं जवाब दे रहा हूं।
जी जी शोएब जी, 40 सेकंड then.
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल शर्मनाक हुआ है।
बिल्कुल शर्मनाक हुआ और इसकी जिम्मेदारी कहीं ना कहीं तय होनी चाहिए। लेकिन अमीश जी, जब लखीमपुर की घटना हुई, ऐसा ही विभत्स और भयावह था जहां पे एक तालिबानी स्टाइल में ही किसानों के ऊपर गाड़ी चढ़ा दी गई, रौंद दिया गया, तो हमने उसको जस्टिफाई नहीं किया, बल्कि आफी के ग्रुप के लोग और कुछ मीडिया के एंकर, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, और भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने उसको जस्टिफाई करने की कोशिश की। कुछ लोगों के ट्वीट तो मेरे पास है, कुछ लोग कह रहे थे कि गाड़ी का शीशा टूटा हुआ था, कुछ लोग ये कह रहे थे कि भाई यहाँ से इसमें एक टी शर्ट नजर आ रहे खालिस्तानी। मैं ये कहता हूं कि जब लखीमपुर में घटना हुई, जहां पे ऐसी विभत्स और भयावह दृश्य देखा, जहां पे किसानों को कुचला गया, तो जो ये तथाकथित जो ये राष्ट्रवादी गैंग है, ये तो उसको जस्टिफाई कर रहा था एक गाड़ी से कुचलने को, क्योंकि मंत्री का बेटा उसमें शामिल था, हाई प्रोफाइल केस था। किसी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता का ट्वीट तो हमने नहीं देखा।
एक एक सेकेंड, एक सेकेंड, लखीमपुर पे मैंने छह कार्यक्रम कर लिए।
प्रधानमंत्री मोदी जी के नहीं नहीं सर, मैं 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 अमीश भाई आप पे सवाल नहीं उठा रहा हूं,
लखीमपुर पर ये, लखीमपुर के विषय पर ये, ये, ये लखीमपुर के विषय पर ये डिबेट नहीं है। आज जिस विषय पर डिबेट है उस पर रहिए। तालिबानी, ये तालिबानी स्टाइल के मर्डर को जस्टिफाई करने के दूसरे तरीके पर ढूंढिए ना।
नहीं अमीश भाई मैं आप पे आप पे सवाल नहीं उठा रहा हूं, मैं भारतीय, मैं सुनिए, अरे भाई, अरे भाई मैं तो कह रहा हूं, मैं भारतीय जनता पार्टी पे सवाल उठा रहा हूं कि बीजेपी
ना, यहां पर तो कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। हाथ पैर काट के अगर, एक सेकेंड, अब प्रेम शुक्ला का मैं रुख कर लेता हूं। प्रेम शुक्ला, एक सेकेंड, आप अपनी बात को रखिएगा। प्रेम शुक्ला का मैं रुख कर लेता हूं। सर, आपने अपनी बात को रख लिया। प्रेम शुक्ला, आपकी
जी
के किसी
सरकार है,
अमीश जी,
नेता ने क्या लखीमपुर खीरी पे अफसोस जताया?
आपकी सरकार है। देखिए यही प्रॉब्लम है आप लोगों की कि आप बीच में बोलते हैं।
किसी ने ट्वीट किया क्या?
ऑडियो मुझे डाउन करना पड़ेगा। तस्लीम रहमानी अभी तक आए नहीं है चर्चा में, बाईस चौबीस मिनट कार्यक्रम को हो चुके हैं, अनुरोध को स्वीकार करिए। प्रेम शुक्ला, सरकार आपकी है जी, तालिबानी स्टाइल में अगर मर्डर हो रहा है तो आपके सरकार की ताकत इतनी है, इस देश की जनता ने आपको इतना बड़ा मैंडेट दिया है कि आप कार्रवाई करिए, लेकिन क्यों आप कार्रवाई से चूक जाते हैं?
जी जी निश्चित करेंगे, बिल्कुल नहीं चूकेंगे। अपराधियों की शिनाख्त, अपराध की विवेचना, अपराधी के खिलाफ दंड प्रक्रिया।